और इससे पहले कि भ्रमित करे ये सरकार इधर उधर के आंकड़े बताकर, दो ही आंकड़े मायने रखते हैं। जो सब्सिडी वाला सिलेंडर था वो 2014 में जब हमारी सरकार थी तो 412 रुपए का था, आज वो पांच सौ पंचानबे रुपए का है। मैं 644 दिल्ली और मुंबई का बता रही थी, स्टार्टिंग पांच सौ पंचानबे रुपए से है। इसमें इजाफा हुआ है एक सौ चौरासी रुपए का प्रति सिलेंडर। और जो नॉन सब्सिडी का है उसमें 120 रुपए का इजाफा हुआ है। वो 574 का बिकता था 2014 में, अभी वो छह सौ चौरानबे का बिक रहा है। तो ये कौन सी आर्थिक समझ है? जब अर्थव्यवस्था गड़बड़ाती है, जब उपभोग कम होता है तो आप दाम घटाते हैं कि उपभोग बढ़े। यहां पर आप दाम बढ़ा रहे हैं, लोगों के पास ना खरीदने का पैसा है और ना गृहिणियों के मासिक बजट में ये फिट होता है। तो अब क्या हो रहा है, अब सिलेंडर को शोपीस बनाकर रख दिया है घर में। आपको जब फोटो खिंचानी थी आपने फोटो खिंचा ली, लेकिन जब असल राहत देनी थी रसोई गैस पर, वो असल राहत आपने नहीं दी। तो कहीं ना कहीं मैं फिर से बोलूंगी कि सरकार की नीति और नियत दोनों में खोट है, और खोट इसलिए है क्योंकि आपको ना अर्थव्यवस्था की समझ है, ना इतनी संवेदनशीलता है कि आप टैक्स कम कर दीजिए। आपने 22 से 23 लाख करोड़ रुपए टैक्स पे कमा लिए एक्साइज पर, आप एक्साइज कम करिए, दाम अपने आप कम होंगे। क्या देशवासियों को कम दाम देने का हक नहीं है? जब 20 रुपए पर था, 20 डॉलर प्रति बैरल पर बिक रहा था कच्चा तेल, तब भी हम यही दे रहे थे, आज भी हम उससे ज्यादा दाम दे रहे हैं।